खूबसूरत मेकअप और खूबसूरत स्किन की जब बात आती है तो हमारे माइंड में सबसे पहले कोरिया की खूबसूरत बच्चियां और लड़कियां आ जाती हैं। तो ऐसा क्या है? ऐसा कुछ भी नहीं है। वो अपनी स्किन के ऊपर जो है बहुत सारा पैसा लगाती हैं, लेकिन जब उनकी बेस बनती है तो वो बेस बनाने के लिए आज की वीडियो आपको पूरी देखनी पड़ेगी और ये वाली लुक आपको यूं बैठे बैठाए खुद ही मिल जाएगी। तो वो लोग जो कि इस तरह की ग्लोई, ड्यूई और Long lasting base चाहती हैं वो आज वीडियो के साथ जम जाएं। तो कैसे हैं आप सब? ठीक है ना? आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि mariyahsajidvlogs को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करना है और अपनी फ्रेंड्स में भी शेयर करना है, और ख़ासकर वो फ्रेंड्स, वो बच्चियां जिनको कि मेकअप नहीं करना आता, उनके लिए आज की video is going to be a blessing. ठीक हो गया जी। तो आज की वीडियो में मैं आपको एक दो प्रोडक्ट के साथ, मेरा हाल है कि पाँच रुपए के अंदर अंदर एक खूबसूरत तरीन बेस बनाना सिखाऊंगी जो कि आपकी 24 से 18 घंटे तक लास्ट करेगी, यानी कि लॉन्ग लास्टिंग waterproof base होगी। तो उसके लिए आपने करना क्या है जी, आपने करना ये है कि आप को चाहिए होगी Mineral Base. Mineral Base ज़्यादातर हम गर्मियों में यूज़ करते हैं, लेकिन कोरिया के अंदर ज़्यादातर जो मॉडल्स हैं जब उनको मेकअप किया जाता है तो उन्हें फाउंडेशन या स्टिक्स नहीं लगाई जाती, बल्कि उनको Mineral Base के अंदर वो इंग्रेडिएंट जो मैं अभी आपसे शेयर करने जा रही हूँ वो ऐड करके बेस बनाई जाती है और उनके फेस पे लगा दी जाती है। उससे उनका जो स्किन है, जो फेस है, वो बहुत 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 ज़्यादा चमचमाती हो जाती है। अच्छा, मेरे हाथ में इस वक्त vasline है, आपके पास भी जो vasline पेट्रोलियम जेली है आप ले लीजिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पे चाय का, एक चाय का चौथाई चम्मच vasline जो है वो ले रही हूँ, ठीक है। मैं अपने मिक्सिंग बोर्ड पे बना रही हूँ, आप इसको अपने हाथ पे बना सकती हैं, किसी भी जो है वो आप चीज़ के साथ बना सकती हैं इसको। तो आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगी वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है जी। यहाँ पे ये देखिए, मैंने एक चौथाई चम्मच जो है ना चाय का वो मैंने vasline ले ली है और that's all. अच्छा, ये बेस आप सोच रहे होंगे कि गर्मियों में कैसी होगी, जनाब ये गर्मियों सर्दियों के लिए बेहतरीन बेस है। यहाँ पे मैं Mineral Base बना डाल रही हूँ इसके अंदर, जो कि आपको इजीली मिल जाएगी, Sheaffer में मिल जाएगी, और इसके अलावा हर कंपनी ने Mineral Base जो है वो इंट्रोड्यूस कराई हुई है, जो कि स्टिक्स और फाउंडेशन से सस्ती होती है। अब मैं इसको अच्छा सा मिक्स दे रही हूँ, ठीक है ना। इसको मैंने अच्छा सा मिक्स करना है। प्लीज़ कमेंट ज़रूर कीजिएगा मेरी वीडियो को जो भी देखे, I request you all कि मेरी वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करके देखें। मुझे बहुत खुशी होगी कि जो भी मेरा व्यूअर, मेरा सब्सक्राइबर मुझे देख रहा है मेरी वीडियो को, वो साथ साथ एक लाइक भी कर रहा है, तो मेरी खुशी डबल हो जाएगी। ऑल राइट जी, मैंने यहाँ पे इसको एक अच्छा सा मिक्स दे दिया। मैं अपने कलर के अकॉर्डिंग बेस बना रही हूँ, आपका जो भी कलर है फेयर है या जैसा भी है, आपने उस हिसाब से Mineral Base ले लेनी है। ये देखें, इसको मैं अब, अ, इसी स्टिक के साथ अपने ना, हाँ, अपने स्किन पे अप्लाई कर रही हूँ। अच्छा, एक चीज़ बताऊँ, क्योंकि हाथ की स्किन फ्लैट होती है ना, तो इस पे आपको वो उस तरीके से मज़ा नहीं आएगा देखने का। लेकिन अगर आप यही बेस मैं अगर, अ, मतलब मेरी, अ, हस्बैंड मुझे अलाउ करते कि मैं अपना फेस आपको शो कराऊं और ये वाली बेस मैं अपने फेस पे आपको लगा के दिखाऊं, तो जो आपने वीडियो के स्टार्ट में पिक्चर्स देखी थी ना, लिटरली आपको मेरी बेस, मेरी स्किन बिल्कुल वैसी फील होगी। तो मैंने ये kashees का जो ज़ीरो फोर नंबर है, मैंने वो वाला बनाया है प्योर पोर्सलीन, क्योंकि मेरी जो स्किन है वो पिंक वाइट में आती है, तो मैंने इसलिए <clears throat> अपनी स्किन के अकॉर्डिंग जो है ना कलर बनाया है। अच्छा, अभी आपको पता है हमारा जो इंसानी, अ, बॉडी टेम्परेचर होता है वो थोड़ा सा होता है ना गर्म, तो vasline इतनी अच्छे से आपने फिंगर के साथ ही अपने फेस पे ना ये बेस बनानी है। अच्छा, ये देखिए, मैं इसको इतनी आसानी से और बहुत ज़ोर ज़ोर से नहीं, बड़े सॉफ्टली मैं इसको जो है ना स्ट्रोक्स दे रही हूँ। और ये मैं इस, अ, इस बेस को बहुत ज़्यादा कोई कोशिश की भी ज़रूरत नहीं कि आप इसको पता नहीं कोई रॉकेट साइंस लगाएंगे तो ये आपके स्किन पे सेट होगी, बल्कि वो ख़वातीन जो कहती हैं कि हमें बेस बनाने के बाद जो है वो क्रैकी और फाइन लाइंस जहाँ जहाँ हम हंसती हैं तो वहाँ लाइन पड़ जाती है, इस बेस से वो प्रॉब्लम भी नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपको नज़र आ रहा होगा कि ये कितनी शाइन कर रही है मेरी स्किन के ऊपर। जब ये आप अपने फेस पे लगाएंगे तो आपको आइडिया होगा कि how brighter this base is. आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कोरियन ब्यूटी में, koreanmakeup के अंदर, मैं आपको बताऊं, उनकी वैनिटी के अंदर vasline बहुत ज़्यादा ऐड होती है, क्योंकि बीज वैक्स जो ओरिजिनल होती है ना, वो आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा काम करती है, आपकी स्किन को रिपेयर करती है बीज वैक्स। तो vasline में बीज वैक्स बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ आप मेरे हाथ को देखें कि मैंने इसको मतलब, अ, यहाँ, अ, इसको लॉक करना है। अब लॉक करने के लिए आप कोई सा भी फेस पाउडर यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास इस वक्त kashees का भी पड़ा हुआ है, clazona का भी पड़ा हुआ है, लेकिन मैं, अ, जो हूँ, अ, मैं I think मैंने clazona का जो है, अ, ज़ीरो टू नंबर लिया है और, अ, मैंने बल्कि मिक्स किए हैं दोनों कॉम्पैक्ट पाउडर्स, और मैंने बेस को यहाँ पे लॉक कर दिया है और बहुत हल्के हल्के हाथ से मैंने स्पंज को ना ये इसके ऊपर, अ, आप देखें कि मैं, अ, चला रही हूँ। Now the base is done. ये वो साइंस थी। अब आप दोनों हाथों पे फ़र्क देखें। आपको इस बेस को बनाने के बाद आप जब इसको अपने फेस पे लगाएंगे आपको किसी किस्म की, अ, करेक्शन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके डार्क सर्कल्स हैं आपको कंसीलर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ मैं इसका पैच टेस्ट लेती हूँ। सबसे पहले तो मैं इसको वाटर प्रूफ, अ, प्रूफ करूँगी आपके सामने। ये देखिए, मैंने इसके ऊपर स्प्रे किया पानी और पानी के ड्रॉपलेट्स जो हैं वो मेरी स्किन के ऊपर जो है वो छोटे छोटे से टाइनी ड्रॉप्स बन गए, ठीक है। It means कि this is waterproof. Now I am placing tissue paper और मैं अब इसको थपथपा रही हूँ अच्छा सा, and you can see there is nothing on the tissue. ये बेस इतनी पक्की लॉन्ग लास्टिंग हो चुकी है। तो ये वीडियो आप सबके लिए बहुत बेहतरीन है। आजकल के मौसम में आपको पता है ठंडी हवा चलने से और सर्दियों की वजह से हमारी स्किन बड़ी मतलब रफ़ एंड अजीब व गरीब हुई होती है। और हाँ, एक चीज़ मैं और बता दूं, जिन ख़वातीन को एजिंग साइन स्टार्ट हो चुके हैं, उनको एजिंग का इशू है, तो ये बेस उनके लिए सोने पे सुहागा का काम करेगी। आप मेरे दोनों हाथों को देख लीजिए, ठीक है, मैंने अपने कलर के हिसाब से बेस बनाई, कलर बनाया। आप भी सिर्फ और सिर्फ Mineral Base और vasline के साथ इतनी प्यारी Korean inspired base बना सकते हैं। सो, मेरे व्लॉग को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करना है, वीडियो को पूरा देखना है। और मैं एक मज़े की बात बताऊँ, मेरी वीडियो को ना बॉयज़ ज़्यादा देखते हैं, ठीक है। तो thank you so much boys, मैं आप लोगों को इस वीडियो में thank you बोल रही हूँ। और एक चीज़ और कहनी थी कि मेरे सब्सक्राइबर्स कम होते हैं और व्यूज़ ज़्यादा होते हैं, तो मुझे अच्छा लगेगा अगर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके देखेंगे, ठीक है जी। तो ये था मेरा आज का व्लॉग आप लोगों के लिए। इसके ऊपर आप ब्लशन लगाएं, highlighter लगाएं, जो कुछ लगाएं, आपकी बेस पक्की हो चुकी है, सीमेंटेड हो चुकी है। अब आपको कोई इशू, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकॉन को प्रेस करना नहीं भूलना। अल्लाह हाफिज़।